मित्रों नमस्कार, अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर दें, इसे लाइक करें और शेयर करें और अपने विचारों को कमेंट के माध्यम से नीचे जरूर लिखें। आज हम लोग बात करेंगे उत्तर प्रदेश बजट। तो हम लोग चूँकि आगामी परीक्षाएं हैं उस पर उसको दृष्टिकोण से पॉइंट टू पॉइंट लोग सीधी बात करेंगे। उत्तर प्रदेश बजट का हम लोग पहले देखेंगे कि इसकी संवैधानिक स्थिति क्या है। तो आप कहेंगे अनुच्छेद 202 है और उस अनुच्छेद 202 में वार्षिक वित्तीय विवरण का जिक्र है, न कि बजट का जिक्र है। याद रखिएगा, हमारे संविधान में कहीं भी बजट शब्द नहीं लिखा है, जब भी लिखा है तो ये वार्षिक वित्तीय विवरण लिखा है। तो अब इस बजट के बारे में थोड़ा हम लोग जानने का प्रयास करते हैं, जो आपके परीक्षा के दृष्टिकोण से काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो याद रखिएगा, यह योगी सरकार का चौथा बजट है। अगर आपसे पूछा कि योगी सरकार का चौथा बजट है, चौथा बजट है। वित्त मंत्री सुरेश खन्ना, याद रखिएगा। कोई कोई भी पूछ लेता कि उत्तर उत्तर प्रदेश के वित्त मंत्री कौन है, तो आप कहेंगे सुरेश खन्ना है। यह बजट 2020-21 के लिए पेश किया गया है। यह बजट जो है अब तक का यूपी का सबसे बड़ा बजट है। याद रखिएगा, सबसे बड़ा बजट है यूपी, यूपी का है ये। ठीक, आगे देखते हैं यह कितना है। तो आप कहेंगे पाँच लाख बारह हजार आठ सौ साठ दशमलव सात दो करोड़ रुपए यह बजट है। यह पूर्व की बजट से तैंतीस हजार एक सौ उनसठ करोड़ रुपए ज़्यादा है। अगर उसको परसेंटेज में कैलकुलेट किया जाएगा तो छः दशमलव चार छः परसेंट ज़्यादा है। यानी कि यह पूर्व की बजट से जो 2019-20 का बजट था उससे ये चार छः six point four six percent ज़्यादा है। क्लियर? आ, आगे देखते हैं, इस बजट में जो वित्तीय घाटा का अनुमान है वो दो दशमलव नौ सात परसेंट है। जो ऋण हमारा है यूपी का वो जीडीपी का अट्ठाईस दशमलव आठ परसेंट है। राइट, आगे देखते हैं। अब देखते हैं कि गवर्नमेंट ने सर्वाधिक खर्च कहाँ किया है। तो याद रखिएगा, जो आपका सर्वाधिक खर्च किया गया है, गवर्नमेंट ने जो अपना एक्सपेंड किया है वो प्राथमिक शिक्षा नंबर वन पे, ऊर्जा विभाग नंबर दो पे, समाज कल्याण व अनुसूचित जाति कल्याण नंबर तीन पर, नंबर चार पर लोक निर्माण है। कभी कभी ऐसे भी क्वेश्चन आते हैं कि सर्वाधिक खर्च बजट में गवर्नमेंट ने कहाँ किया है। आगे देखते हैं, राज्य को धन प्राप्ति कहाँ से सर्वाधिक हुआ है बजट में, क्योंकि हम पॉइंट टू पॉइंट आपको बता रहे हैं, इधर उधर की बात नहीं। तो आगे देखिएगा, कह रहा है कि स्वयं जो राजस्व स्वयं एक सरकारें इकट्ठा करती हैं वह सबसे ज़्यादा, यानी कि स्वयं का कर राजस्व व्यवस्था यूपी में सर्वाधिक है, वह है तैंतीस परसेंटेज कवर करता है। केंद्रीय करों में राजस्व का हिस्सा जो है वो तीस परसेंट है। दूसरे नंबर पर धन प्राप्ति का स्रोत है केंद्रीय करों में राजस्व का हिस्सा, और तीसरे नंबर पर है केंद्र सरकार से सहायता अनुदान जो चौदह परसेंट फिर बैठता है। आगे देखते हैं, बजट पेश हो और उसमें गन्ना की बात न कही गई हो तो बेकार है, चूंकि गन्ना सरकार बनाता है, बिगाड़ता है। तो गन्ने का समर्थन मूल्य जो है बजट में 325 रुपये प्रति क्विंटल बोला गया है। नंबर एक पूछ सकता है आपके एग्जाम में। और नंबर दो है मुंडेरवा जो बस्ती में है, पिपराइच गोरखपुर में है। चीनी मिल को सल्फर शुगरलेस प्लांट बनाने के लिए 25-25 करोड़ रुपए दिए गए हैं। यानी कि ये पूछ सकता है कि सल्फरलेस शुगर प्लांट के लिए कितने रुपए आवंटित हैं, तो आपका आंसर होगा 25 करोड़ रुपए दिए गए हैं। कहाँ कहाँ? मुंडेरवा, बस्ती, पिपराइच। और कहा गया सहकारी चीनी मिलों को भुगतान के लिए 500 करोड़ रुपए दिया गया है। आगे देखते हैं शिक्षा में क्या गवर्नमेंट ने किया बजट पर अपने। शिक्षा में अगर बात करें तो हम लोग देखते हैं कि शिक्षा में बहुत अच्छा कार्य हुआ है। पुलिस फॉरेंसिक विश्वविद्यालय की स्थापना लखनऊ में होगी। राज्य विश्वविद्यालय खुलेंगे अलीगढ़, आजमगढ़, सहारनपुर, यानी कि यहाँ पे राज्य विश्वविद्यालय खोला जाएगा। एक विधि विश्वविद्यालय मतलब लॉ यूनिवर्सिटी होगी झलवा प्रयागराज। आपसे पूछ सकता है कि लॉ विश्वविद्यालय कहाँ खुला है, तो आप कहेंगे झलवा प्रयागराज। आगे देखते हैं आयुष मंत्रालय भी खुलेगा एक, वो गोरखपुर में खुलेगा। अटल बिहारी वाजपेयी चिकित्सा विश्वविद्यालय लखनऊ में खुलेगा। पशु चिकित्सा महाविद्यालय गोरखपुर और भदोही में खुलेगा। और कहा जा रहा है कुल तेरह मेडिकल कॉलेज खोले जाएंगे। कितने मेडिकल कॉलेज? कुल तेरह मेडिकल कॉलेज खोले जाएंगे। आइए इसके आगे देखते हैं। मुख्यमंत्री किसान दुर्घटना कल्याण बीमा के लिए 500 करोड़ बजट आवंटित किया गया है। आपसे ये भी पूछ सकता है कि मुख्यमंत्री किसान दुर्घटना कल्याण बीमा किस राज्य ने शुरू किया है, तो भी आपका आंसर यूपी ही होगा। और दूसरा क्या है कि एक ग्रीन ग्रीन एनर्जी कॉरिडोर की स्थापना की जा रही है। आपसे पूछ सकता, बहुत इंपॉर्टेंट है ये कि ग्रीन कॉरिडोर की स्थापना कहाँ की जा रही है, आप कहेंगे बुंदेलखंड में की जा रही है। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है परीक्षा दृष्टिकोण से। एक ट्रिलियन इकोनॉमी का लक्ष्य रखा गया है। इस बजट में एक ट्रिलियन इकोनॉमी का लक्ष्य रखा गया है और कुल सात नए विश्वविद्यालय की स्थापना की बात कही जा रही है। कुल कितने विश्वविद्यालय की स्थापना की बात कही है? सात विश्वविद्यालय की स्थापना की बात कही जा रही है। और गोरखपुर, वाराणसी, प्रयागराज, मेरठ, झांसी में मेट्रो परियोजना की बात कही गई है। एक बार और सुन लीजिए, गोरखपुर, वाराणसी, प्रयागराज, मेरठ, झांसी मेट्रो परियोजना की बात कही गई है। तो इन घुमा फिरा के बजट से आपसे कितने ही प्रश्न आएंगे। मुझे उम्मीद है कि आप लोगों को सब पसंद आया होगा। आप लोग चैनल को लाइक करिएगा, सब्सक्राइब करिए, शेयर करिए। धन्यवाद।